हाय दोस्तों, वेलकम बैक. बिटकॉइन फिलहाल पचास हजार डॉलर के ऊपर चल रहा है और पिछले दो सालों में बिटकॉइन अपने एक न्यू हाई पे आ चुका है। बट दोस्तों अभी भी bitcoin halving में थ्री मंथ से ज्यादा समय बचा हुआ है और बिफोर हाल्विंग पॉसिबिलिटी है बिटकॉइन 65,000 डॉलर के करीब जा सकता है। But before going to 65,000 dollar इसमें एक छोटा सा रिट्रेसमेंट लेने की पॉसिबिलिटी है, यानी हार्डली आप कहां तक एंट्री बना सकते हो, एवरेज बाइंग कर सकते हैं बिटकॉइन में, वो मैं चार्ट पे चल के आपको बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों एक, एक चीज क्लियर है कि अभी जिस प्राइस पे मिल रहा है ना, ये भी एक आइडियल प्राइस है, क्योंकि इस प्राइस पे शायद आगे फिर आपको खरीदने का मौका ना मिले बिटकॉइन, क्योंकि बिटकॉइन में एक्सप्लोजन होने वाला है। इसके बाद जो समय आपको देखने को मिलेगा ना, एक रैली, फिर छोटा सा रिट्रेसमेंट, फिर रैली, कुछ इस तरीके से मूवमेंट जो है अभी से आप मान के रखो कंटिन्यू 2024 एंड 2025 में आपको कुछ इस तरीके, इसी तरीके से मूवमेंट बिटकॉइन में एंड साथ में ऑल्ट कॉइन में भी आपको देखने को मिलेगा। याद होगा दोस्तों चार पांच दिन पहले ही मैंने इथेरियम में साफ तौर पे आप लोगों को बताया था कि इसमें BreakOut लिया तो एक माइनर, माइनर रिट्रेसमेंट के बाद सीधा जो है सत्ताईस सौ डॉलर के करीब में इथेरियम आ जाएगा। और अभी आप देखोगे छब्बीस सौ अस्सी डॉलर पे फिलहाल चल रहा है इथेरियम का प्राइस। यानी जो चार पांच दिन पहले हमने बताया था इथेरियम की यहाँ पकड़ लेना, उस प्राइस पे जो लोग पकड़े होंगे तो 10 से 11% के प्रॉफिट पे जरूर बैठे। इसके साथ साथ injective भी स्पॉट में ही बताया था, injective भी 13 से 15% के बिटवीन में आपको प्रॉफिट दे चुका है, वो, वो भी स्पॉट। अभी भी पॉसिबिलिटी है कि इंज को पकड़ने का और अभी भी यहां से अच्छा खासा रैली कर सकता है और एक न्यू हाई क्रिएट कर सकता है injective, जो आपको शॉर्ट टर्म में एंड लॉन्ग टर्म के पर्पज से, दोनों पर्पज से injective को पकड़ सकता है। तो ये इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि बिटकॉइन में फिलहाल कितना रिट्रेसमेंट होगा, जहां पर हार्डली आपको पकड़ लेना है, किस प्रकार का मूवमेंट होगा, इथीरियम में क्या पॉसिबिलिटी है, injective में क्या पॉसिबिलिटी है, दोनों तीनों के बारे में बात करेंगे। और इसके साथ साथ एक फ्यूचर कॉल आपको दूंगा शिबा इनु। शिबा इनु में दोस्तों एक फ्यूचर कॉल आपको दूंगा, जो लोग करते हैं फ्यूचर ट्रेडिंग तो आप उस प्राइस पे इसको पकड़ सकते हो। अगर मिल गया उस प्राइस पे शिबा इनु तो आप प्रॉफिट बना सकते हो फ्यूचर ट्रेडिंग में, और वो भी अच्छा खासा प्रॉफिट है, और 30-40% के प्रॉफिट के लिए कभी भी सोचना नहीं पड़ेगा। तो चलिए सीधा चलते हैं स्क्रीन पे, बट हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करेंगे वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देंगे और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट जरूर करना। साथ में चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखे हैं दोस्तों तो डू सब्सक्राइब राइट नाउ, और टेलीग्राम को भी ज्वाइन करके रखें एंड ट्विटर पे भी दोस्तों मुझे जरूर फॉलो करके रखें, दोनों का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए सीधा चलते हैं स्क्रीन पे। तो दोस्तों आ चुके हैं स्क्रीन पे, इथेरियम का चार्ट ओपन है 4 आवर के टाइम फ्रेम पे, करंट में प्राइस चल रहा है 2674 डॉलर। और आप देखोगे जस्ट 5 दिन पहले ही मैंने इथेरियम का प्राइस प्रेडिक्शन करके बताया था और क्लियरली बोला था कि अगर इस रेड जोन का BreakOut करता है उसके बाद एक माइनर सा पुल बैक यानी रिट्रेसमेंट होगा, उसके बाद एक बड़ी सी रैली देखने को मिलेगा। सेम चीजें हुई है इथेरियम के अंदर। चलिए सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखाता हूं कि एग्जैक्टली मैंने क्या बोला था और क्या हुआ। ठीक है, आप देखोगे जस्ट 5 दिन पहले ही मैंने इस वाले वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि इथेरियम कुछ ऐसा मूवमेंट होगा। देखो चार्ट सेम है, देखेंगे चार्ट दोनों सिमिलर है, सेम चीजें। तो सबसे पहले इसको आप सुन ले, फिर उसके बाद आगे बताने वाला हूं कि क्या होने की पॉसिबिलिटी है।
सेंस पे दिख रहा है, ठीक है। दूसरा आपको दिखाई दे रहा है कि ये एक ट्रेंड लाइन है जहां पर यहाँ पर आकर सपोर्ट बनाया, यहाँ सपोर्ट बनाया, यहाँ सपोर्ट बनाया, तो इसके अंदर हो सकता है, ठीक है, तो पॉसिबिलिटी ये है कि ये इसको ब्रेक करेगा तो ब्रेक करने के बाद जो है एक सीधा जो है एक न्यू हाई पहुंच जाएगा, न्यू हाई पे पहुंचा सकता है, सीधा तीन हजार डॉलर के ऊपर पहुंच जाएगा, ठीक है, अगर इसको ब्रेक करता है तो, ठीक है। एक चीज ये है। तो दोस्तों आपने सुन लिया कि क्लियरली मैंने बोला था कि BreakOut अगर होता है तो BreakOut के बाद रैली करेगा, थ्री थाउजेंड डॉलर जा सकता है। अभी सत्ताईस सौ डॉलर पे आ चुका है और ये फर्स्ट टारगेट था भी। वीडियो में अगर आप देखोगे आगे तो मैंने बताया था कि इस जोन पे आके रुक सकता है, कंसोलिडेट करे या फिर थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आपको देखने को मिले। मैं आपको बता दूं कि अभी इस जोन पे आ चुका है, फर्स्ट टारगेट पे आ चुका है। अगर इसके अंदर रिट्रेसमेंट होता है, थोड़ा डाउन आता है, तो जो लोग एवरेज बाई करना चाहते हो या फिर फर्स्ट टाइम एंट्री बनाना चाहते हैं या फिर कोई नए लोग हैं, बिगनर्स है, अभी इसके पहले इथेरियम को खरीदा नहीं है तो खरीदना चाहते हैं, तो अगर ये रिट्रेस करके पच्चीस सौ डॉलर के करीब आता है, कितना, पच्चीस सौ डॉलर के करीब अगर ये आता है रिट्रेस करके, देन इसके बाद पकड़ लेना। फिर इसके बाद हो सकता है कि इस जोन की BreakOut कर देगा, इस जोन का BreakOut होगा और बड़ी सी रैली होगा, थ्री थाउजेंड डॉलर के ऊपर देखने को मिल सकता है इथेरियम। तो और ये चीजें दोस्तों मैं कई बार लगातार इधर लगातार मैं देखोगे ना तो कई सारे वीडियो में मैं आपको जोर देकर बोल रहा हूं कि इथेरियम इधर अच्छा खासा रैली कर सकता है, क्योंकि स्पॉट ethereum ETF के लिए अप्लाई किया गया है, जिसकी वजह से इसकी एक्युमुलेशन चल रही है, इथेरियम की एक्युमुलेशन चल रही है, बड़े क्वांटिटी में इथेरियम को बाई किया जा रहा है, तो इसके अंदर रैली की पॉसिबिलिटी अच्छा खासा है। ये मैं कई बार आपको बोल रहा हूं और वो चीजें आपको देखने को मिल रहा है। अभी आपको देखने को मिल रहा है कि इस हाई को ये जल्द ब्रेक करेगा, लेकिन हो सकता है ब्रेक करने से पहले थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हो तब जाके रैली करे। तो पच्चीस सौ डॉलर करीब में आए, यानी पच्चीस सौ दस भी दिखे, ये पच्चीस सौ बीस डॉलर पे भी आए, देन आप स्पॉट पे खरीद सकते हैं, ठीक है। और चलिए सेकंड कॉइन की बात करते हैं, injective. Injective के बारे में दोस्तों उसी सेम वीडियो में मैंने क्या बताया था, इसी वीडियो में जस्ट फाइव डेज पहले वाले वीडियो में, वो चीज मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ, ठीक है। लेकिन एक चीज और मैं बता दूं कि अगर आप लोगों का अपना खुद का चॉइस का कोई कॉइन है जिसका एनालिसिस चाहते हो तो let me know in comment box. Comment box में आप लिख देना कि किस कॉइन का एनालिसिस चाहिए। मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों का जितना भी कमेंट आएगा ना उसमें से कुछ कॉइन को पिकअप करके उसका एनालिसिस करके नेक्स्ट वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा, तो जरूर बताना कमेंट बॉक्स में। अब देखो injective के बारे में मैंने आपको क्लियरली बताया था कि जो लोग यहाँ, ये जो पॉइंट है ना, ये जोन, ये मैंने बोला था कि ये ऐसा पॉइंट है जहां पर खरीदा जा सकता है, इसको खरीदेंगे क्विकली आप प्रॉफिट में आ जाओगे। स्पॉट में ही मैंने सजेस्ट किए थे, यहाँ पकड़ेंगे क्विकली प्रॉफिट में आएंगे और अभी भी इसके अंदर और भी बड़ी रैली आने की पॉसिबिलिटी है, ठीक है। अब देखोगे कि जब मैंने बताया था कुछ यहाँ चल रहा था इस प्राइस पे, जहां से पंद्रह परसेंट के करीब में जो है ना ये रैली किया है injective यानी एंज। चलिए सबसे पहले मैं वीडियो में वीडियो को ही दिखाता हूं जिसमें मैंने आपको बताया था।
एक न्यू हाई क्रिएट कर रखा है। एंड injective में दोस्तों मैक्सिमम गिरने की प्रोबेबिलिटी जो है ये जोन है जहां तक मैक्सिमम ये गिर सकता है। और अभी आप देखोगे तो मैक्स टू मैक्स जो है इसी जोन के करीब में ही चल रहा है, जस्ट इसके एबव आपको दिखाई दे रहा है। ये वीक जस्ट जो है इस जोन को टैप किया तो फाइनली मैक्सिमम जो है गिरने की प्रोबेबिलिटी ये है, ठीक है। ये जोन, ये जोन जो है स्टार्टिंग पॉइंट मैं बता दूं थर्टी वन डॉलर से लेकर twenty eight point five dollar, thirty one dollar से लेकर ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव डॉलर, ये मैक्सिमम जो है ये ऐसा जोन है जहां से एक न्यू हाई फिर injective क्रिएट कर सकता है, ठीक है। हाँ तो दोस्तों यहाँ भी मैंने injective में भी आप लोगों को बताया था कि इस, ये जोन जो है ना परफेक्ट जोन है जहां से ये रैली कर सकता है। कुछ प्राइस यहाँ चल रहा था, जो लोग यहाँ पकड़े पंद्रह परसेंट के प्रॉफिट में आ गए होंगे। तो इसलिए कहता हूँ वीडियो को ध्यान से देखोगे ना तो ऐसा जोन मैं हमेशा आपको बताने की कोशिश करता हूँ, अगर उस जोन पे आता है तो वहां से प्रॉफिट बनने की पॉसिबिलिटी हाई होती है, ठीक है। तो ये हो गया injective. अब बात करते हैं, सबसे पहले मैं एक कॉल फ्यूचर कॉल का फ्यूचर कॉल आपको दे देता हूं, फिर आते हैं बिटकॉइन। सीधा आते हैं शिबा इनु में। दोस्तों ये फ्यूचर कॉल बन रहा है, अगर शिबा इनु, ठीक है, यहां ध्यान से देख लेना, शिबा इनु अगर कुछ इस जोन पे आता है, कुछ इस प्राइस पे नोट कर लो, zero point five time zero nine three zero two dollar के करीब में अगर आता है, देन यहां पर आप फ्यूचर कॉल ले सकते हो, ठीक है। लेवरेज फाइव एक्स या हार्डली टेन एक्स यूज करना, उससे ज्यादा यूज मत करना। लेकिन टेन एक्स यूज कर रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि दो एंट्री के लिए प्लान करो, दो एंट्री अगर आपकी बनेगी ना इसके अंदर, यानी एवरेज करेंगे ना फ्यूचर में भी, तो प्रॉफिट बढ़िया निकल के आता है, बड़ा प्रॉफिट निकल के आता है। अब देखो, अब यहां पर अगर आता है इस प्राइस पे आता है तो एक एंट्री आप कुछ इस प्राइस पे कर लेना, ठीक है, इस प्राइस पे आपकी एक एंट्री हो जाएगी। अगर यहां आता है तो इस प्राइस पे एक एंट्री होगी, ठीक है। अगर मान लो यहां आने के बाद भी एक पुल बैक दिया, लेकिन अगर ये फेल होता है तो नेक्स्ट आपकी जो एंट्री होगी ना कुछ करीब करीब यहां करना, देखो करीब करीब आप इस प्राइस पे आप नेक्स्ट एंट्री करना, ठीक है, ये नोट कर लो, zero point five time zero eight five nine dollar पे आपके सेकेंड एंट्री होगी। और ये जो दोनों एंट्री जब बनने के बाद जो एवरेज प्राइस निकलेगा ना, आप क्विकली प्रॉफिट में आ जाने वाले हो और 30-40% के प्रॉफिट के लिए फिर सोचना नहीं पड़ेगा, ठीक है। Five to ten x hardly आप लेवरेज यूज करना, इससे ज्यादा मत यूज करना। फर्स्ट बाइंग आपकी होगी यहाँ पर, लॉन्ग ट्रेड है zero point five time zero nine three dollar पे, second entry zero point five time zero eight five nine dollar पे सेकंड एंट्री होगी और आपका एवरेज प्राइस बहुत अच्छा निकलेगा और उसके बाद आप क्विकली प्रॉफिट में आ जाओगे। यहीं तक हार्डली जो है नीचे आ सकता है, उसके बाद एक रैली होगा और आप प्रॉफिट में आ जाओगे। तो ये हो गया शिबा इनु में, ठीक है। तो चलिए शिबा इनु अब बात करते हैं बिटकॉइन में। बिटकॉइन आ चुका है, अभी देखोगे फिफ्टी थाउजेंड डॉलर से जस्ट नीचे आ गया, forty nine thousand nine hundred dollar पे आ चुका है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर क्या होने की पॉसिबिलिटी है, कितना ये रिट्रेस कर सक-, कर सकता है। देखो इसके अंदर रैली करने की पॉसिबिलिटी ये है कि ये जो है यहां से, यहां से पंप करके कुछ इस जोन को टच करेगा और ये जोन जो है स्टार्टिंग पॉइंट में बता दूं सिक्सटी थ्री थाउजेंड डॉलर है। कितना है? सिक्सटी थ्री थाउजेंड डॉलर से लेकर है सिक्सटी 68,000 डॉलर के करीब में ये जोन आ रहा है। बड़ी सी जोन है, 65 से 68,000 डॉलर के करीब में ये जोन है जिसको ये टच कर सकता है। अगर यहाँ से रैली होगा तो बड़ी सी रैली आपको देखने को मिल सकता है और यहाँ तक आने में भी थ्री मंथ्स लग सकते हैं। हाल्विंग तक दोस्तों पॉसिबली कि इस जोन को टच करे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा मूवमेंट दिखा सकता है, लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि ये रिट्रेस करेगा, ठीक है। ये रिट्रेस कर सकता है, कहां तक आ सकता है, नीचे आकर, नीचे ये अगर आना होगा ना तो कुछ यहां तक आ सकता है, ठीक है। अगर नीचे आना होगा, ये रिट्रेस करके जो है बिटकॉइन कुछ अगर यहां से गिरेगा ना तो कुछ करीब करीब मार्क कर लो, कुछ यहां तक जो है आ सकता है। यानी अगर जिसको पकड़ना है बिटकॉइन को तो अगर 47,500 डॉलर के करीब दिखे ना तो देन यहां पर आप चाहोगे स्पॉट में बाई कर सकते हो 47,500 डॉलर। ये यहां तक रिट्रेस कर सकता है, फिर एक बड़ा सा रैली देगा। सबसे पहले इसका एक जोन बन रहा है 53 से 55,000 डॉलर के करीब में, फिर यहां से कुछ कंसोलिडेट या रिजेक्शन होके फिर फाइनल एक BreakOut देगा और यहां तक इस रेड जोन तक आने में तीन महीने एटलीस्ट लग सकते हैं। तो फिलहाल अभी बिटकॉइन में ये देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका कोई पसंदीदा कॉइन है जिसका एनालिसिस चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।